अब्लिया सद्गुर्देव की जैशे सरप्रथम सवस्त देशवासियों को चाहतर में सवतंतरता दिवस की शुब कामने है ये चाहतर में सवतंतरता दिवस है लेकिन सवतंतरता की वर्ष की आठ पच्चतर भी है इसलिए इसका महत और बढ़ जाता है एक तरह से ये सवतंतरता की डाइमन जुबली है हमें बड़ी मुश्किल से ये सवतंतरता मिली है कि प्राधीन सुख सपनेह नहीं जो प्राधीन होता है कभी सुखी नहीं हो सकता हूं बहुत संगर्ष के लिए बाद बहुत प्राणों को निशावर करने के बाद ये हमें सवतंतरता मिली है हमें इसे साश्वन और सुरक्षित रखने की ज़रूरत है कोई भी राष्टर संबन तब होता है और हर नागरिक का करते हैं कि हम अपने राष्टर के उत्थान के लिए काम करें जब राष्ट उन्नत शील हो जाएगा तो नागरिक को अच्छा जीवन जीने का उसर मिलेगा देश का विकास सर्फ सरकारों का वैज्ञानकों का काम नहीं है ये हर एक नागरिक का करते बेबनता है कि अपने देश के विकास में हाथ आगे बढ़ा है इस अवसर पर उन शहीदों को भी नमन करना होगा जिन्होंने सतंतता के लिए अपने प्राणों की अहुत्ती दी अपनी सेना को भी नमन करना होगा जिन्होंने 75 साल तक देश की ये सतंतता को बड़ी मजबूती से संभाला हमारी सीमाओं का की सुरक्षा की बड़ी खुशी की बात है कि विश्व की जितनी भी सेना हैं उन में भारतिय सेना अलग है कन्वेंशनल पावर भारतिय सेना का वर्ड में सबसे ज़्यादा है हम उस शेत्र में भी काफी विकास किये हैं उन कवियों को भी नमन करना है जिनोंने युवा बर्ड में आजादी की उमंग और जोश को अपनी कविताओं और रस्नाओं के दोरा उत्पन किया उन माताओं वीरांगनों को भी याद करना होगा जिनोंने अपने बच्चें को इस महा यग्या की आहुत में जोँक दिया ये अवसर हम सब को बहुत कुछ करने के लिए प्रेणित करता हैं बहुत कुछ याद दिलाता है देश के विकास के लिए हम सब को सजक और सतर्क रहना होगा जब देश पिछड़ा हो जाएगा तो कमजोर हो जाएगा कोई भी देश उनत शील तब है विक्सित तब है उसके सब नागरिक स्वस्त हो वाह स्वस्त शेवाएं उत्तम हो दूसरा शिक्षा का इस्तर बहुत उंचा हो क्योंकि विकास के लिए शिक्षा एक बहुत बड़ा माध्यम है और स्वालम बता हो कोई भूखा न रहे स्वालम भी हो हर एक को रोजगार मिले किर्शी प्रदान देशोंने करण राष्ट किर्शी प्रदान है यहां सत्तर प्रसेंट लोगों की जीव का किर्शी पर है उसकी विकास के लिए भी वेज्ञानिक भी काम कर रहे हर और किसान भाई को भी इसकी आवशक्ता है को अपनी और से पूरा पूरा सायोग योगदान दे इसके साथ साथ सरशुर्ता की भी ज़रूरत है अगर हम आपस में लड़ते रहेंगे देश का भी विकास नहीं कर सकता है विगद कुछ सालों से हमारे हाँ धर्मी की विवाद बहुत ज़्यादा बढ़ गये अच्छा सिगनल नहीं है आजादी के संगर्ष में सभी धर्म ब्रादरियों ने एक साथ हो करके ये लड़ाई जीती थी आज भी जितनी भी विकास की स्वतनतरता की चीज़ें उन सब में देश के सभी नागरगों की भूंका की आवशक्त है ये हमारे अंदर जो वेमरेस से धार्मिक भावनाओं का उत्पन हुआ है ये थोपा हुआ है कुछ लोग राश्टर की उन्नती नहीं चाहते हैं कुछ देश इसलिए यहां कलह उत्पन करना चाहते हैं हम सब भारत एक ऐसा छेतर है ऐसा देश है जहां सभी धर्मों को पन अपने विक्से तोने पलवित होने का चांस देता है जितने सभी धर्म भारत में सुरक्षित हैं इतने किसी भी देश में नहीं है हाला कि कुछ समय से आंतकवाद के करन पूरे विश्व में अशानती है पर सबसे ज़्यदा भारत के अंदर ऐसे अराज़क तत्तों की नजर है जो भारत का विकास किसी भी द्रिश्टी से नहीं चाहते है जब भी कोई शत्रु है वो तीन तरह का नुकसान करता है पहला वो फिजिकल नुकसान करता है दूसरा फिजिकल नुकसान में मारा पीटी युद्धें वगर आ जाता है दूसरा फैनिंसल ये आए के साधन जो है उनको काड़ने की कोशिश करता है तीसरा इमोशनल युद्ध है मनोबल को कम करना को परचार करना आदी है इस समय हम इन तीनों चीज़ों से गुजर रहे है कुछ हमारे परोसी देश भी हमें मजबूत नहीं देखना चाहते है सौभा भी कहें इसलिए हम सब को इस वहमनिस्थ की प्राचीर को लांगना होगा हम पहले भी यहां शान्ती से रहते थे सद्यों की बाते हैं सम्मिल जुल कर रहते थे जितना आज वेमनिस्थ से है इतना कभी भी वेमनिस्थ से नहीं था ये राश्टर के विकास के लिए और राश्टर की शान्ती के लिए घातक है विकास के लिए शांती की नितान्त जरूरत है जब आदमी यहां शांती नहीं होगी तो आदमी तो बाहर निकलने में भी डरेगा हिंसा किसी भी राष्ट को उन पर नहीं जाने देगी इसलिए जो हिंसा कर रहे हैं उनका भी नुकसान है उनकी पीडियों का भी नुकसान होगा उससे हम सबको बचना होगा, सैर्शन होना होगा अन्य था आगे हमारा भविश्य अब हमारा विकास रुख जाएगा कुछ शायते हैं देश कि हमारा समगर विकास नहोगा और विकास कि आज जितना अवसर भारत में हैं जितनी संभावन हैं हमारे देश में कहीं नहीं हैं प्रकृत के रूप से हम बहुत संपन हैं यह वो देश हैं जहां छेरत होते हैं सभी संसादन उपलब्द हैं, सभी खनिज उपलब्द हैं वैक्यानकों का मुल्यंकन था अगर भारत तेल पूरा निकाले तो भारत को एक मून तेल भी कहीं से लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी यानि हमारी इस वसंधरा के अंदर सभी पदार्त है, यह स्रोत है यह भूमी सभी सुख और सिवधायन देने वाली है जितना भारत के अंदर सभी धर्म, पल्लित और सवतंत्र हैं किसी देश में नहीं है, यूँ तो लड़ायां हर जगे हो रही हैं धर्म धर्म से भी लड़ रहा है, हर धर्म में अलग-अलग मानताएं हैं भारत के लिए यह त्रासदी बहुत ज़्यादा है हमारा ध्यान सुरक्षा की तरफ मांडने के लिए ताकि हम वेग्याने के स्थिति से तरक्षी नहीं कर सके कुछ संपन देश भी प्रयास रहते हैं लेकिन वो अंदर से यह कारवई करते हैं और कुछ उन्मान भी लोगों में फैलाने वाले हैं हमें सबसे बहुत बचना होगा जहां समत्य तहां संपति नाना जहां कुमत्य तहां विपत्ने दाना देखकर बड़ा दुख होता है कि आजकर हम देशवासी स्यम्मी आपस में लड़ रहे हैं यह लड़ाई दोनों के लिए ठीक नहीं है मैं लोगों से कहता हूँ जिसका नाम लड़ाई है वो हानिकारक है जीतने वाले के लिए भी हानिकारक है हारने वाले के लिए भी हानिकारक है इसलिए राष्टर में एक शांती का माहुल बनाने की आफशिक्त है एक सुरक्षा का माहुल भी बनाने की आवशकता है ये कार हम सब नागरकों का भी बनता है ये हमारा कर्तब है राष्टा हमें बहुत कुछ देता है हमें राष्ट जलवाई देता है वाई देता है, सुरक्षा देता है और कई अधिकार देता है हम अधिकारों से अपने जीमन स्तरकूम उठाते हैं पर हमें ये नहीं भूलना होगा इन अधिकारों के साथ भी हमारा कुछ करतब भी है धीरे धीरे राश्टिता की भावना कमजोर होती जा रही है मुझे ध्यान है जब देश आजाद हुआ दस साल तक आजादी का जश्ट मनाया गया था तो हम लोग इसकूलों में ये 1957 तक ये जश्ट मनाया गया था हम लोग इसकूलों में परबाद फेरियां करते थे और जन जन में राष्ट की के विकास और राष्टवाहता की ध्हारा का सरजन करते थे उसकि आज भी अश्रक्ता हैं, हम नई पीडि को राष्टवाहती ध्हारना दें न गरे विवादवात की आने वाली पीडि, इस दुख को हमसे जाद़ भोगेगी हम सब इस समय जिस दिशा में जा रहे हैं वो राश्टा के पतन की दिशा है इस देश में रहने वाले हर वेक्ति का हर धर्म का, हर नागरिक का करतब है पहले हम एक राश्टी भावना अपने अंदर रखें राश्टा हमारा घर है बाकी चीज़ें तो बाद में होती रहती है और अध्यात्मिक ताइस देश की रीट की हड़ी है क्योंकि अध्यात्मिक ताइंको सहशुर्ता सिखाती है अध्यात्मिन धार्मिक दिरिश्टी से भी भारत बहुत उंचा था वेग्यानिक दिरिश्टी से भी प्राडम्प से बहुत उच्छा था भारत के अंदर विकास का छीतर इतना विक्सित हैं कि आप मत पुछे आज तो वेग्यानिकों के पास में इनिश्टुमेंट्स और सब चीजें हाजर है वेक्रमादित्य की के राज्य में वरावट और आरवट वेग्यानिक थे जिनके पास खुर्दूर्बिन और दूर्बिन नहीं थी मास की नलकाओं दौरा नचत्रों का ग्यान लेकर की कई चीजें दी उन्होंने इसलिए हमारा देश हर तरह से संपन था इसे सोने की चिडिया कहते थे किर्शी के छेत्र में भी हम बहुत मजबूत थे और शांती की दृष्टी से भी हम काफी आगे थे विकास बहुत विशाल था अगर आप देखें आज भी जो भारत की इंफ्राइस्टिक्श की इस्तिती थी वो वर्ल्ड बे सब बहतर थी मौहंज और जड़ो हरपा आदी इसका एक परमान है और साथ में वैशाली और मगद आदी और प्राचीन जो हम बड़े बड़े तोरण किल्डे देख रहे हैं वो हमें एक इतला देते हैं हम काफी विकसित थे और यह होता है सबकी नजर चड़ते सूर्य पर होती है यह देश संबन था यहां प्रकृतिक सभी संसादन मौझूद है इसलिए इस देश में जनम लेने वाला भी बहुत भागयवान है वो इस वसंदरा में जनम लेने वाला बहुत भागयवान है आप सोचे जो क्रिटिकल जगहों पर जन्ड देते जहां कि भोगलिक इस्तिती ठीक नहीं है उनको सभी संसादन जीवन यापन के उपलब्द नहीं हो पाते हैं यहां प्रकृत ने हमें बहुत सुधाय दे रखी है इसलिए और इस वसंदरा में इतनी ताकत हैं कि आप विचा करें 140-140 क्रोड जन्ड जंढ क्या भारत की हो रही हैं इन सबको वह यह वसंदरा भोजन दे देती हैं सब्सदिय दें अवस्थर देदेती हैं इसके अंदर कितनी ताकत हैं कई ऐसे देश जान कपाँस होती नहीं आ उनको दूसरे देशों पर नर्मोर होना पड़ता है यह स से ही सोने की चिडिया नहीं कहलाता था तो इसमें हमें जब भी एक घर में शानती होगी ना चाहिए एक टाइम का भोजन है ना तब भी वो आनंदित रहेंगे अशानती होने पर जितने भी संसाधन होंगे तब भी आनंद नहीं मिलेगा इसलिए हर नागरिक को यह सोचना एपाउ हमारा यहां का लोकतंत्र भी आपको कावी सुउटा देता है जानता हूं कुछ कुष कूंठित राजनितियों के खारन से भी थोड़ी सी दिक्कते हो रही हैं कुछ मेहत तो काईशी लोगे करन भी दिक्कते हो रही है उसको हम धर्कार रखें अगर नागरिक चेतन है तो सब काम होता जाएगा दरसल लोकतंत्र में सरकार भी नागरी की तो चुन रहे है ना उन्हीं की तो बसंद है ना तो और ये लोकतंत्र भी विश्व को पहले भारत ने दिया है हमें इन सब चीजों को बारी की से समझना होगा और शिक्षा के इस्तर को और उंशा उठान मैं पूरे विश्व में भर्मन करता हूँ जितनी क्रिज्व भारत के लोग हैं आप शाए नासा में जाकर देखें गूगल में जाकर देखें और अन्य जगएों पर जाकर देखें भारतियों का सइभागता दूसरे विश्व के देशों के उठ्छान में भी बहुत हैं हर एक नागरिक अगर आपस में सोहार्द और भाईचारे का संदेश देगा तो विवाद खत्म हो जाएगा जगड़ा और लड़ाई तो जीतने और हारने वाले के लिए दोनों के लिए नुकसान का रखे हैं और एक मनिश हैं जिसके पास संबाद है जो बाचीत कर सकता है इसलिए लड़ाई तो किसी भी छेतर से उचित नहीं है और जहां लड़ाई हैं वहाँ पर संतुष कैसा वो सकता है इसलिए जो लोग धार्मिक और अन्यत प्रकार का उन्वान पैदा कर रहे हैं उनसे भी हमें सावधान रहना हुगा हमें निसन देखना होगा और एक धार करना बनानी होगी हमें मिलकर रहना है इसके अलावा हाल नहीं है आज विश्र जम्दाय सिंटा हुआ है पहले क्या वाता था हर देश की बाजार अलग थी हरे अरिक देश का मूल अलग था लेकिन अगर आप देखें ना तो हर एक देश का भी रेट एक चल रहा है मूल एक में उदान देता हूँ मैंने बिटेंग में एक से दूतका भाव पूशा जब मैं कंपाल किय तो वारत क Pennsylvania भी भाव था फिर एक पनीर पूशा कंपाल किया भाव था इस तरह से अगर महां असीर फीकलो आलू हें तोे कैरेंशी अंतर है इस तरह से आज विश्य मार्केट सी में सुकड़ गया है बहुत सुकड़ गया है तो यहाँ पर यानि एक चीज जो घटना होती है बहुत जल्दी वैरल हो जाती है नेट वर्क कैसा है यहाँ शांती बनाने की बेद जरूरत है और इसमें अध्यात्म की भूमका होनी जब भी धर्मिस्तानों पर हिंसा न सिखाई जाए धर्मिस्तानों पर शांती का संदेश दिया जाना चाहिए क्योंकि धर्म तो हिंसा सिखाता ही नहीं है धर्म में हिंसा और अपराद का कोई इस्तान नहीं है अगर हम धर्मिष्ट है तो इन सब चीजों पर हमें चलना सबसे पहले गुर्कुलों में जाते थे वाजदिक रुषिन जी भी गुर्कुल में गए थे वहाँ पढ़ने के लिए इस तरह से आज हमारी शिक्षा पदिती को भी सावशन बनाने की बहुत जरूरत पढ़ेगी जिससे हर नागर का अपना कर्तब ठीक से समझ सके दूसरा मै मैं पुने सेना के लिए एक बात कहूंगा कि भारती सेना सच में बिश्र में लाजवाब है आप देखें जहां भी सेब्तराश्ट संकी ओर से सेना ही जाती है शानती के लिए उसमें पहला नंबर भारत का होता है हमारी रज्जमेंट कांगो गई वेटनाम गई शानती के ल इस तरह से राश्टर का सम्मान हमारी सेना ने में वीदेशों में भी बहुत बढ़ाया है कई जगों पर उन्होंने अपने काम करके दिखाये आप देखें जब एक सी आपदय आती है जो असाद्य होती है तो सेना को काल कर दिया जाता है हमारी तीनों सेना एं एक दूसरे स में संग्रीत है और सामन जैस तीनों सेणाओं का आपस में बढ़ा अच्छा है थल सेना का कभी-कभी वायू सेना के साथ में भी exercise चलती है कभी-कभी नेवी के साथ भी चलती है, सामन जासे है हमारी सेना है, हमारी सीमा को सुरक्षित रख रही है, ये बहुत बड़ी शांती है, अगर घुस्पीटी आएं, सिमिंगलर आएं, आंतकवादी आएं देश में, तो अशांती पहलाएंगे, लेकिन हमारी सेना है गिद द्रिश्टी से सर्फिस कर रहे है इका दुका लोगा है, लोगों ने देखा, जब वो इन्फिल्ट्रेशन नहीं कर पा रहे थे तो हमारे यूवावर्ब को भिर्मित करने की कोशिश की, धन का लूब दे करके और उन्मान पैदा करके लेकिन यूवावर्ब को भी सोचना है जितना हर धर्म भारत में सुरक्षित है इतना विश्ट के किसी कोने में भी सुरक्षित नहीं है और यहां का सम्मिधान भी उसे ये सुरक्षा की गैरेंटी देता है शिक्षा की गैरेंटी देता है कोई भी बिहसाएं करें आप उसको guarantee देता है आप भारत के किसी भी राज्या में जाकर बसें आपको guarantee देता है इस तरह से हमारा सम्मिधान भी हमें काफी सुधायन देता है राज सवाल राजनितिय चलता रहता है इसमें अच्छे लोग भी कभी आ जाते हैं कुछ-कुछ अट अच्छा चोड़ के जाना होगा यह नहीं कि आने वाली PD सऽ्रफ संग्राम देख्ति रहे और विबाद देख्ति रहे युद्धे देख्ति रहे मार कार्ट देख्ति रहे तो वहां पर शानती नहीं हो सकेगी इसलिए एक ही उपाय है हम यहाँ पर किसी भी धर्म को खतम नहीं कर सकते हैं, किसी भी संप्रदाय को नश्ट नहीं कर सकते हैं विश्व शमुदाय इसको सुईकार नहीं कर पाएगा और इस तरह से जो ऐसे भिरमित लोग हैं जो आप सी सामझ जसे को खतम करने की चेश्टा कर रहे हैं उनकी तरफ आप न जाएं जो भी मैं यह कह रहा हूँ धरमेवेताओं का यह करता पैं धरमे कुनमात का भाशन न दें वो शांती का भाशन दें मैं कभी-कभी देखता हूँ कुछ-कुछ धरमेवेता इतना भड़किला भाशन देते हैं वो भाशन आगे चलकर समाज को कश्टी देगा न जहां पर ऐसी इस्तिती होगी वहाँ शांती नहीं हो पाएगी इसलिए मेरी धर्मेवेताओं से भी प्रात्ना है कि वो लोगों को चाहे किसी भी धर्म के है और शांती का संदेश दे और सरशनता का संदेश दे एक जुट रहने का संदेश दे न कि उन्हें हिंसा का संदेश दे ये देश के लिए बहुत गलत चीज हो जाएगी आप देखते हैं कुछ देशों से में लोग अपने आदमी नहीं भीजते जो परियाटक हैं उनको नहीं भीजते ज्यान रखना हो पहला विकास किर्शी का होना चाहिए शेक्षा का होना चाहिए जब तक ये दो और इंफ्राइस्ट्रिक्चर का होना चाहिए आवागमन के सादनों का होना चाहिए यातायात के सादनों का विकास होना चाहिए पूरा पूरा होना चाहिए आप अगर विश्व पठल पर जाकर देखेंगे तो जो विक्सित देश है उनमें ये चीज विशिष्ट है पहले वहाँ आवागमन के सादन बहुत अच्छे है और अन्य उत्मादन भी बहुत बहतर है हमें सरफ हत्यारों पर ही नहीं रहना होगा वो तो सरक्षा के लिए ज़रूरी है प्राश्रपती कलाम जी ने एक प्यारी बात कही थी कहा था परमानु बम शान्ती की स्थापना का सबसे अच्छा सुनत है अगर ये परमानु बम नहीं होता तो कई देश हापस में बहुत लड़ना था अभी उनको ये खत्रा है कि एंड मैं प्रमानु बम होगा और प्रमानु युद्ध में कोई विजय प्रप्त नहीं करता है तो इस तरह शान्ती तो बहुत ज़रूरी है और शान्ती का पार्ट भी भारत पूरे विश्र को पढ़ाया और यह कहा कि संक्तों की वानी को अगर आप देखेंगे तो उन्होंने बहुत बड़ी भूम करने भाई है अपनी राष्ट की शान्ती के लिए और विकास के लिए भी इस तरह हमारी संस्ता इस शेत्र में बहुत बड़ा काम कर रही है सबसे पहली बात यह है कि हमारी संस्ता में विवित प्रकार के धर्म ब्रादरियां जातियां सीम लेते हैं अक्यली यूक्रेन के अंदर दो-तीन हजार इसाइज जो है हमारी संस्कृति और हमसे दिक्षण लिया है इसलिए हम साथ नियम बताते हैं जो के राष्टर के उत्थान के लिए बड़ा ज़रूरी है मुझे खुशी है हमारे लोग उन नियमों का पालन कर रहे है परतम सत्य जूट हर पाप को उत्मन करता है साच बरापर तप नहीं जूट बरापर पाप और दूसरा एंसा ये देश इसलिए मान है या एंसा प्रमुख है हमारे वेदों का भी उद्गोश है सत्य में जहते और एंसा प्रमुधर्मा और तीसरा हम कह रहे है नशा नहीं करना मुरार जी भाई देशाई को किसी ने कहा था वो नशा बंदी कर रहे थे वो इसमें कफी स्टिक्ट थे तो कहा किसी ने कहा इंधरा जी का शासन तो चला गया नस्मन्दी के करन मुझे याद है आपका शासन चला जाएगा न शाबंदी के करन। उसने कहा चाही शासन जाने दो मुझे इसकी चिंता नहीं है क्योंग शची है कि देश में नशे के कारण बहुत बड़ी गरीबी है और इसका प्रभाव गरीब परिवारों पर पढ़ता है कैसे पढ़ता है आप देखें एक माता मेरे पास आई मिस्त्री था उसका आजवेंट तेन चार बच्चे थे वो बच्चों की परवरिश नहीं कर रहा था अपनी आय का बहुत बड़ा इससा सरफ नशे में लगा रहा था भारत में जो एक गरीबी थी उसका कारण पहला नशा था इस नशे पर भी लगाम लगाना चाहिए चोथा परिस्त्री का मन नहीं हम बताते हैं यानि क्यारक्टर की ज़रुरत है पांश्वां चोड़ी नहीं करना इस समय अपराद का रेशो बहुत बढ़ रहा है हमें देखना होगा क्यों बढ़ रहा है हर एक आदमी को स्मार्टपोन चाहिए ब्रांड़िट कपड़े चाहिए बागी सब चीजे सुधाएं चाहिए तो वो जब उसे नहीं प्राप्त हो पाती है तो अपराद की तरफ चल पड़ता है हमें अपनी आश्रक्ताओं को सीमेत रखना होगा अपने संसादन आये के बढ़ाने होंगे जिससे अपराद कम हो जाएगा पहले अपराद तो अपठित और बाहु बली लोग करते थे अभी अपराद शिक्षित लोग ज़्यादा कर रहे हैं आप इस बात पर चिंतन कीजिएगा इसलिए हमें विकास और कार्य और नोकरी के छेत्र को काफी ध्यान से देखना होगा अन्य था युआ अबवाट बढ़कता है और चाहे वर प्राइवुट सेक्टर में हो चाहे कहीं भी ऐसे संसाधन गवर्मेंट चलाई लेकिन कवर्मेंट सबको काम नहीं नहीं दे सकते हैं ये मुश्किल है और सबको रोजगार गॉपनी उससे भी देख नहीं इस कारण से जब हमारे यहां फैक्ट्री आदी का नुर्मान बढ़ता जाएगा तो लोग इंप्लाइट भी होते जाएंगे हम यह केवल सरकार पर दोश नहीं देना सरकार आती जाती रहती है यह चीज मैटर नहीं करती है अपनी अपनी नीतियां होती है लेकिन मैं यह कहना राश्टर के विकास पर अभी तक जितनी भी राजनीती पार्टियां रही और जितने भी लोग रहे उन सबका भी अपना सहयोग है किसी का कम है किसी का ज्यादा है किसी को ऐसी स्थिति नहीं मिली हम किसी की निंगा नहीं कर रहे इस तरह से थोड़ा विकास की तरफ ध्यान देना बहुत जरूरी है जब पूर्ण विकास नहीं हो पाएगा तो अपराद का रिट बढ़ जाएगा बहुत बड़ा हरा आदमी चाहता है भोजन एक आवशक्त है इसलिए चोर भी तो भोजन के लिए ही तो चोरी कर रहा है वो एक रिस्क ले रहा है तो हम जब उसको ऐसे पठल पर ला देंगे कि उसकी आवशक्तां की पूर्ती ठीक तरीके से हो जाए तो अपराद स्वें कम हो जाएगा और एक शांती राष्टर में होगी जहां शांती होगी वहां स्वच्छ मस्षश हो सकता है जहां पर विवाद होंगे वहां एक उत्पीड़न होगा जहां वहां आदमी वैसे भैवीत रहेगा इसलिए जहां सुमत्ता संपतिनाना जहां कुमत्ता विपत्नेताना तो राष्टर के उत्थान के लिए हर एक नागरिक की भूमका है हर एक नागरिक को यह भी सोचना होगा कि जिस राष्टर में हम रह रहे हैं उसके प्रती हमारा देना होगा सर्फ सरकार के काम नहीं है सरकार अपने काम कर रहे हैं पर हर नागरिक को चैतन होगा चैतन होना होगा जैसे प्रदूशन बढ़ेगा इस तरह से बहुत ज़्यादा बीमारियां फैलती जाएगी मुझे ध्यान है मेरा गाउं बड़ा आदर्श गाउं था चार सफा ही एक दूसरे एक सिक्के के दो पहलो है इसलिए अपने वाणियों में का अंदर सफा बाहर सफा तब साहिब काहिक हबा मैं पुरह सवस्ते संगत और देश वासियों को सोतन तता दिवस की शुब कामना है देता हूं मैं आपको एक सूचना देना चाहता हूं कल पंदर की विवस्ता मिठाई की विवस्ता भी की है और मुझे खुशी है यां बच्चे तरंगा यूनिफार्म मात लड़किया और बच्चे पैंके आते बड़ा रम्रीक रम्रीक दिरिशा होता है हमने देशी घेग का भूजन और अच्छी सुवधायं भी कल की लिए रखिये सब को हम आउद करते हैं वेलकम में पुरे समस्ते संगत और देश वास्यों को सुतन तदा दिवस की शुप कामना ही देता हूं धन्यवाद भारत माता की जय है